अर्निंग का तो बहुत सारा प्रोसेस है, जैसे podcasting, videos marketing, affiliate marketing and बहुत सारे ऐसे ही डिजिटल मार्केटिंग का प्रोसेस है। लेकिन क्या कुछ यहाँ पर मैंने आपको एक नया कॉन्सेप्ट लेकर आया हूँ। आप लोग satish_k_videos वाले भाई को तो जानते होंगे, बहुत ही बेहतरीन कंटेंट लाते हैं और एक उनका इंटरव्यू का सीरीज चलता है। जो भी नाम वगैरह हैं वो आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। ओल्ड वीडियोस जो कि ये वीडियोस का सोर्स हम कह सकते हैं, वही वीडियोस हैं और उन्हीं के उस वीडियोस से मैंने inspire होकर मैंने चाहा कि आप लोगों के सामने उस वीडियोस का सार रख सकूं और कुछ आपको बेहतरीन अपने तरफ से और उन भाई के तरफ से कुछ आपको सिखा सकूं। सो अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लेना और बाकी जो भी कुछ कंटेंट है हम आपको इसी तरह टाइम टू टाइम देते रहेंगे, जिसमें आपको अर्निंग और एप्लीकेशन से संबंधित जो भी डिटेल्स वगैरह होंगे कोशिश करेंगे कि आपको आसान भाषा में समझा सकें। सो satish_k_videos पर आए थे हमारे संकीत जी, जो कि skills_mentor के सीईओ कह सकते हैं हम। जी हाँ, इंस्टा पर पेज है skills_mentor। मैं किसी का प्रमोशन नहीं कर रहा, मैं आपको इसलिए बता रहा हूँ ताकि आप बेहतरीन से बेहतरीन नॉलेज गेन सक गेन कर सको, ताकि आपका जो भी मार्केटिंग स्ट्रेटजी है, डिजिटल मार्केटिंग में कुछ करियर बनाना चाहते हैं, जैसे कि मैं भी चाहता हूं आप लोगों की मदद करके, तो इसी प्रोसेस को हम समझने का प्रयास करते हैं कि क्या कुछ उन्होंने हमें समझाने का प्रयास किया है। तो वो बताते हैं कि हमें इंस्टा पेज बनानी चाहिए। इंस्टा पेज पर हम वो ग्राफिक्स की मदद से लोगों को कुछ एक नीच पकड़ के, नीच कहने का मतलब जो भी गैप वगैरह हैं, जैसे कि एक शॉप है और एक होलसेल मार्केट है, तो वो होलसेल मार्केट और एक शॉप के बीच में जो भी गैप है, क्योंकि ये दुकानदार होलसेल मार्केट को अगर जा रहे हैं तो इतना टाइम जो भी उनका डिस्ट्रॉय हो रहा है, ख़त्म हो रहा है, वो दुकान को नहीं दे पा रहे हैं, वो सिर्फ सामान लाने में ही दे पा रहे हैं, तो ये गैप हो गया। तो आप इस गैप को पकड़ करके उन्हें मार्केटिंग कर सकते हैं और बीच का प्रॉफिट आप कमा सकते हो। इससे वो शॉप वाले का फ़ायदा हो गया और साथ ही में आपका भी फ़ायदा हो गया। तो नीच यही कहता है। तो हमें इसी स्ट्रेटजी पर फॉलो करके चलना है, चाहे वो किसी भी तरह से हो सकता है। मैंने इसी बेसिक पर मैंने एक वीडियोस बनाया था गाइड ऐप। हाँ जी हाँ, गाइड ऐप, जो कि आपको यहाँ पर ऐसा कुछ कर लेना है। गाइड ऐप के बारे में जानना चाहते हैं, मेरा क्या ट्रिक था, मैंने कैसे कुछ इस पर वर्क करने को आपको बताया है। आप चाहें तो बिल्कुल आप उस वीडियोस को देखिए, आपको बहुत कुछ समझ में आए। तो आपको स्ट्रेटजी नीच पकड़ना है, ठीक है ना, नीच पकड़ के आपको उस पर वर्क करना है। ज़्यादा मैं आपको परेशान नहीं करूँगा। यहाँ पर वो बताते हैं कि सबसे पहले हमें जो भी कंसेप्ट लेनी है, जो भी नीच पकड़नी है, उसमें ग्रेट क्वालिटी होनी चाहिए। क्वालिटी से क्वालिटी कंटेंट प्रोवाइड कीजिए।
बेहतरीन ग्राफिक्स यूज कीजिए। और सेकेंड वो बताते हैं एडिटिंग, जो भी एडिटिंग आप कर रहे हो नेक्स्ट लेवल का करो। हंड्रेड परसेंट है ना आपके पास तो हंड्रेड टेन परसेंट देने का प्रयास करो। थर्ड वो लिखते हैं कि डेली पोस्ट करो, डेली रेगुलरली जो भी टाइम फिक्स कर लो कि हाँ एक महीना तक मुझे दस ए एम में कोई वीडियोज़, कोई भी पेजेस शेयर करनी है, कोई भी ग्राफिक्स शेयर करनी है जिसकी मदद से आप लोगों को कुछ सिखा पा रहे हो। आपके पास सेल्स का स्किल है, मार्केटिंग का स्किल है, स्टॉक मार्केट का स्किल है एंड ऐसा ही बहुत कुछ हो सकता है। तो ये सारा कुछ स्किल आप उस पेजेस के मदद से ग्राफिक्स फ़ोटोज़ को शेयर करके लोगों को सिखा सकते हो। चौथा टॉपिक जो मैं समझ पा रहा हूँ उनसे, सनिकेत जी से, तो वो है कि दस हज़ार सब्सक्राइबर के बाद, दस हज़ार फॉलोअर्स के बाद आप इन्हें मोनेटाइज कर सकते हो, जहाँ पर आपका पेड प्रमोशन हो सकता है। जेन्युइन लोगों से बातचीत करें और तब आप वहाँ पर पेड प्रमोशन करें। ई बुक सेल करें अपना खुद का या फिर किन्हीं व्यक्ति द्वारा किए गए, जैसे अमेज़न पर हो गया तो आप वहाँ पर एफिलिएट लिंक दे दो और यहीं पर प्रोसेस आता है एफिलिएट लिंक का, या फिर आप किसी अन्य लोगों का कोर्स आप यहाँ पर एफिलिएट कर सकते हो। तो यह सारा कुछ प्रोसेस इस तरीके से काम करता है। अब हम बात करते हैं कि ये सारा कुछ प्रोसेस हम किस तरीके से वर्क करा सकते हैं खुद के लिए। तो सबसे पहले तो आपको इंस्टा पर पेज बनानी होती है, जो कि मुझे मालूम है आपको बहुत ही आसान तरीके से बना पाओगे, लेकिन इसमें भी कुछ स्ट्रेटजी है जो कि आपको यहाँ पर नाम कैसा लेना है, यहाँ पर मार्केटिंग लोगों के साथ कैसे करनी है, ये सारा कुछ डील समझने के लिए भी एक अच्छा सा एक अलग ही प्लेलिस्ट बन सकता है। लेकिन यहाँ पर आपको रुकना नहीं है, बस डू इट, अभी ही करो, अभी ही सम, सही समय है, ठीक है जी। अब हम सेकेंड टॉपिक पर आते हैं कि यहाँ पर हमें ग्राफिक्स कैसा लेना है। ग्राफिक्स के लिए आप एक पिक्सल लैब एप्लीकेशन है, आप उसे यूज कीजिए, बहुत ही फेमस एप्लीकेशन है, बहुत सारे बड़े-बड़े यूट्यूबर मोबाइल में इसी ऐप को यूज करते हैं, बिल्कुल मुफ्त है। आप ग्राफिक्स डिजाइनिंग के लिए या फिर थंबनेल डिजाइनिंग के लिए, कवर फोटो डिजाइनिंग के लिए इस एप्लीकेशन का यूज कर सकते हो। इस पर वर्क करना सीखना है तो हम नेक्स्ट वीडियोस में आपके डिमांड पर, जब इस वीडियोस पर मात्र 100 लाइक्स आ जाने पर पक्का का पक्का मैं आपको ये सारा कुछ प्रोसेस सिखाने वाला हूँ। सो स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए, तंदुरुस्त रहिए। हमें उम्मीद है आपको कुछ बेहतर और कुछ अलग हट करके सीखने को मिला होगा। और अगर आप चैनल पर पुराने हो तो आपको ये कैसा लगा सीरीज, क्योंकि मैंने ये कुछ नया कॉन्सेप्ट ट्राई करने का प्रयास करा है। सो thanks again and जय हिंद, जय भारत।